अब पाएं गंजेपन से छुटकारा बात्र दो घंटों में एर पैज सिस्टम द्वारा तेसिया फैवली सैलोन के साथ पता महरास्ट बैक्टी के सामने दिली रोंट सागर शराब दुकान पर लड़कियों को देख कर प्रिसिद्ध कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा नाराज हो गए हैं बोले कि दूसरे जगह से पढ़ने आई बेटियां शेहर की फिजाख खराब कर रही है मामला इन दौर का है जहां कथा के दौरान पंडित प्रदीप मिश्रा ने नाराजगी जटाई उन्होंने कहा कि ये इन दौर की बेटियां नहीं हो सकती है इनके माबाप बिश्बास कर इनको यहां पढ़ने के लिए भेजते हैं लेकिन यह यहां आकर बिगड़ जाती हैं उनका वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है बता दे कि कथा वाचक पंडित प्रदीप मिश्रा इन दिनों इन दौर के दलाल बाग में कथा कर रहे हैं इस दौरान उन्होंने कहा कि वो विजयनगर चौराहे से साया जी चौराहे की ओर जा रहे थे तभी देखा कि मदिरा की दुकान पर चौरे तो कम थे चौरियां ज्यादा थी आजकल का माहौल खराब हो गया है उनसे कहा ये जो मदिरा की दुकान पर खड़ी है ये इन दौर की बेटियां नहीं हो सकती दूसरी जगा से यहां आकर कॉलेज में एडमिशन लेकर कमरा किराय से लेकर ये बेटियां फिजा को खराब कर रही है आगे पंडित प्रदीप मिश्रा बोले की ये माता अहिल्या की भूमी है और रहेगी इन दौर की बेटियां इतनी मर्यादा नहीं तोड़ सकती है कि मदिरा की दुकान पर लाइन लगा कर शराब खरीदें सिलो चलाई ये बर्मा जी खुद गाड़ी चला रहे थी सिलो सिलो गाड़ी हम जहाँ ठेरे हैं बर्मा जी क्या अजकल का माहूल खराब हो गया गुरुजी हमने उनसे कहा ये जो मदिरा की दुकान पर खड़ी है ये मेरी इंदोर की बेटियां नहीं हो सकती है मेरी गारण की इंदोर की फिजा को इंदोर की हवा को और इंदोर के बातावरण को ये दूसरे जगा के आकर यहां कॉलेज में एडिमिशन लेकर जिनके मावाप इनको धरुसा करकर भेजते हैं और वो कॉलेज में लेकर या कहीं कमरा किराइस लेकर ये बेटियां हमारे इंदोर की फिजा खराब कर रही हैं इंदोर का वातावरण इतना गंदा नहीं है यह आज में माहिल्या की भूमी है और माहिल्या की भूमी रहेगी इसको कोई नकार नहीं सकता या आज भी माता हिल्या हाथ में शिवलिंग लेकर चलती है तो यहां की बेटियां इतनी मरियादा नहीं तोड सकती कि मदीरा की दुकान पर लाइन लगाकर मदीरा खरी दे यह इंदोर की बेटियां नहीं हो इन दोर की बेटियां तो आज भी कपड़े भी अगर पहन के जाती है तो मर्यादी पहन कर जाती है पर इनको चिडाने के लिए जो बहार की लड़कियां बेटियां आई हैं वो कपड़े उस तरह के पहन कर जाती है कि हम तुम भी ऐसा पेनों जैसा हम पेन रहा है कि हम एक नगा है